Hello everyone, Python programming सीखने की सीरीज में, आज हम लोग सीखने वाले हैं bitwise left shift operator, bitwise right shift operator and bitwise complement operator. इससे पहले की वीडियो में हमने देखा था bitwise and operator, bitwise or operator and bitwise jor operator. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम लोग देखेंगे bitwise left shift operator. तो bitwise left shift operator को हम लोग double less than symbol से represent करते हैं और जैसा है कि नीम से पता चल रहा bitwise operator, so of course it will work on bit, it will work on binary digit. तो इसे मैं आपको एक example से explain करता हूँ, suppose in a variable I am going to assign 10 और यहाँ पे हम लोग a bitwise left shift और यहाँ पे मैं 2 value दे देता हूँ, ठीक है? and now I am going to hit the enter key and let's see what result we are going to get. So we are getting here 40, so why this cola berry अखरी यह 40 आ कैसे रहा है? तो चलिए हम लोग इसका PMD करते हैं, I mean to say postmodern कि why 40 आ कैसे रहा है? ठीक है? तो सबसे पहले हम लोग 10 को binary code में लिखेंगे, है ना क्योंकि bitwise operator bit पे work करता है, binary digit पे work करता है, ठीक है? तो 10 को अगर आप binary digit में लिखोगे, तो इसका value कुछ होगा, 0, 0, 0, 0 and then 1, 0, 1, 0, ठीक है? I have written in 8 bit, perfect, चलिए. अब यहाँ पे आप देखोगे मैंने क्या लिखा है? ए bitwise left shift 2, है ना? तो यहाँ पे 2 लिखने का मतलब है कि यह 2 bit left shift हो जाएगा, 1 लिखोगे, तो 1 bit left shift होगा, ठीक है? चलिए, इसको हम लोग समझते हैं, ऐसा करता हूँ, मैं नीचे में total 8 box बना लेता हूँ, ठीक है? तो bitwise left shift operator में होता है, left side में जो bit है ना? यह वाला bit, ठीक है? मैंने यहाँ पे क्या value लिखा है? मैंने क्या value दिया? 2, है ना? तो 2 bit क्या होगा? वो removed हो जाएगा, that will be discarded, ठीक है? अब यह 0 जो है, यहाँ पे आके shift हो जाता है, this 0 will shift here, and this 1 will shift here, and this 0 will shift here, and this 1 will shift here, and this 0 will shift here, and this 0 will shift here, अब आगे का जो bit बज़िया होँ, पे automatically 0 fill हो जाता है, ठीक है? अब इस binary code को, आप binary digit को convert करोगे, इंटीजर में, decimal में, तो आप देखोगे क्या मिलेगा आपको 40, ठीक है? तो चलिए हम लोगे इसको int function की मदद से कर लेते हैं, ठीक है? मैंने आपको int function के बारें बताया था, है ना? यह binary digit को integer में convert करता है, तो यह ऐसा करता हो, मैं अबे लिखता हूँ, 0B, और उसके बाद क्या है हमारे पास? 001010, 001010, and then 0000, ठीक है? चलिए, now if I will hit the enter key, we will get 40, आप cost we are getting 40, ठीक है? तो इस परकार से आपका work करता है, bitwise left shift operator, अब हम लोग देखेंगे bitwise right shift operator क्यासे work करता है, तो bitwise right shift operator just इसका posit होता है, ठीक है? और right shift operator को, bitwise right shift operator को हम लोग double greater than symbol से represent करते हैं, ठीक है? तो चलिए, इसको भी एक example से समझ लेते हैं, ऐसा करते हैं, इस बार मैं यहाँ पे लेता हूँ 15, आप चाहोँ, तो directly इस type से भी लिख सकते हो, 15 bitwise right shift 1, इस बार मैं यहाँ पे 1 value दे रहा हूँ, याने कि यह one bit क्या होगा? right shift होगा, चलिए, देखते हैं, इसका क्या result मिलता है, तो we are getting 7, अब यार यहाँ पे हमें 7 कैसे मिल रहा है, तो चलिए, इसको भी हम लोग समझ लेते हैं, सबसे पहले हम लोग 15 को binary code में लिखेंगे, 15 का हम लोग binary code लिखेंगे, तो 15 का binary code आप कैसे पता कर सकते हो, you can use bin function, है ना, bin 15 and just press the enter key, है ना, तो यह देखिए, 1, 1, 1, 1, ठीक है, यह 0 भी prefix है, जो की represent करता है, कि this number is in binary format, ठीक है, तो इसको अगर आप लिखना चाहतो 8 bit में, तो वो कैसे लिखोगे बाई, simple है, आपको starting में, total कितना 0 लगा देना, 4 0 लगा देना, ठीक है, and then 1, 1, 1, 1, perfect, अब उसके बाद क्या करना है, नीचे 8 box हम लोग बनाएंगे, उसी के जैसा, ठीक है, 8 box बना लेते हैं, देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब देखो, यहाँ पे magic, ठीक है, बस 7 मैं बोलूँगा, अपने आप 8 box बन जाएगा, 7, देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8, ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता bit वाज right shift operator में, ठीक है, यहाँ पे right side का bit जो है न, वो discard होगा, वो removed हो जाएगा, है न, क्योंकि आपने यहाँ पे क्या value specified किया, 1, है न, so only one bit will be removed, only one bit will be discarded from right side, तो right side से यह bit क्या हो जाएगा, remove हो जाएगा, चलिए, कोई issue नहीं है, अब इस बार जो bit field होगा, बिल्कूल इसके opposite होगा, ठीक है, right side से आपका bit का shifting होगा, यह bit आ जाएगा, यह bit आजाएगा, और यह 0 आपका आ जाएगा, यहाँ पे, and this 0 will shift here, and this 0 will shift here, and this 0 will shift here, ठीक है, अब left side में जो एक bit बच गया, वहाँ पर automatically 0 fill हो जाता है, perfect, अब अगर आप इसको convert करोगे integer format में, तो आप देखोगे, आपको क्या मिलेगा, 7 मिलेगा, ठीक है, इसका shortcut भी आप manually अगर calculate करना चाह तो आप कैसे कर सकतो, हाना, क्या है आगे में, 0, 0, how many 0, we have 5 0, हाना, तो 5 0 हो गया, and then, triple 1, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ऐसे आप arrow mark दो, ठीक है, और यहाँ पे आपको लिखना है, 1, फिर इसका double 2, और इसका double 4, and then it's double 8, and then it's double 16, and then it's double 32, and then it's double 64, and then it's double 128, ठीक है, अब उसके बाद जितने 0 वाले हैं, उसको आपको क्या कर लेना है, cancel कर लेना है, कि 0 का मतलब आप होता है, यह cancel, यह cancel, यह cancel, यह cancel, यह cancel, है ना, अब जो 1 के उपर, जो भी आपको number दिख रहा है, उसको simply add कर लेना है, तो 4 plus 2 कितना होता है, 6, and 6 plus 1 होता है, 7, आप देखोगे, 7 आपको मिल गया है, ठीक है, तो यह shortcut है, binary को decimal में convert करने का, ठीक है, otherwise you have int function, you can use that, simply आपको यह पर int लिखना है, then 0B, and then 0, 0, 0, 0, 0, and triple 1, and hit the enter key, you will get 7, है ना, तो इस परकार से आपका B2H, right shift operator, work करता है, एक हम लोग समझते हैं, bitwise complement operator, कि आखिर यह कैसे work करता है, so let me rub first, इससे मैं clean कर लेता हूं, just a minute, तो bitwise complement operator करता है, यह bit को flip कर देता है, यानि कि 1 को 0 बना देगा, और 0 को 1 बना देगा, ठीक है, और इसका symbol कुछ होता है, आपका इस परकार से, ठीक है, यह आपको मिल जागा just escape की के नीचे, इसको हम लोग तिल्ड symbol कहते हैं, ठीक है, तो इस symbol से हम लोग इसे represent करते हैं, और यह क्या करता है, अगर आप input 1 दोगे, तो इसको यह 0 कर देगा, आप input 0 दोगे, तो इसको यह क्या कर देगा, 1 कर देगा, यह reverse कर देता, यह bit को flip कर देता, 1 को 0, और 0 को 1, और इसको हम लोग तिल्ड symbol से represent करते हैं, जो कि just आपको escape की के नीचे मिलता है, ठीक है, तो चलिए, अब हम लोग इसको भी समझ लेते हैं, ऐसा करता हूँ, इसको not operator भी हम लोग करते हैं, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, इस बार क्या ले लो, 8, ठीक है, and now I'm going to hit the enter key, so we are getting minus 9, हाना, तो अभी यार, यह minus 9 कैसे आ रहा है, अगर आप इसको manually समझना चाहते हो, कि minus 9 कैसे आया, तो इसके लिए simple सा formula होता है, exam में आप directly इसको use कर सकतो, ठीक है, लेकिन मैं अभी आपको इसका R&D करके भी दिखाऊंगा, I mean to say research and development, कि आखिर minus 9 कैसे आ रहा है, हाना तो इसके लिए simple सा formula minus x minus 1, ठीक है, minus x minus 1, तो आपका यहाँ पे देखे, x का value हम लोगों, हम लोगोंने क्या लिया था, 8, तो यहाँ पे x के जगे, 8 पूट करेंगे, तो minus 8 and minus 1, क्या हो जाएगा, minus 9, ठीक है, जैसे मालो, यहाँ पे मैं करता हूँ, b to h complement minus 11, ठीक है, अब द क्या हो जाएगा, plus 11, minus 1, क्या होगा, 10, तो of course we'll get 10, so let's see, yeah, we are getting 10, perfect, चलिए, अब इसको हम लोग, इसको logically समझते हैं कि आखिर यार, यह minus 9 कैसे आ रहा है, और 10 कैसे आ रहा है, तो चलिए, 8, इसको हम लोगों सबसे पहले तो लिख लेते हैं, binary code में, है ना, we'll write in 8 bit, तो क् 0, 0, 0, 0, and then 1, 0, 0, 0, simple, perfect, अब इसका compliment निकालोगे, ठीक है, compliment निकालोगे, तो मैंने क्या बोला, 0 को यह flip कर देगा, किस में, 1 में, 0 क्या बन जाएगा, 1 बन जाएगा, ठीक है, और 1 को क्या कर देता है, 0 कर देता है, और 0 को कर देता है, 1, ठीक है, perfect, अब यहाँ पे देख ठीक है, ठीक है, तो सबसे पहले ऐसा करते है, मैंने को, 9 को मैंने को बाइनरी में लिखेंगे, in 8 bit, तो क्या होगा, 0, 0, 0, 0, and then 1, 0, 0, and 0, and 1, ठीक है, क्या हो गया, यहाँ पे थोड़ा से गलत हो गया है, ठीक है, यहाँ पे एक 0 नहीं होगा, चलिए, perfect, ठीक है, अब इस 9 का कॉंप्लिमेंट आप निकालोगे, तो क्या हो जाएगा, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, and 0, perfect, ठीक है, अब देखिए, आपको क्या चाहिए, minus 9, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग 2s कॉंप्लिमेंट यूज करते हैं, ठीक है, यहाँ पे हमें क्या करना होगा, 2s कॉंप्लिमेंट न number system पड़ोगे, तो आपको ज्यादा clearly समझ में आएगा, अभी आप फिलाल समझो, कि हम लोग यहाँ पे plus 1 एड़ करेंगे, जिसको के मिले 2s कॉंप्लिमेंट कहते है, इसका मिले 2s कॉंप्लिमेंट कैल्प्लिमेंट करेंगे, तो 0 plus 1 एड़ करोगे, तो 1 मिलता है, यहाँ आप होगे, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, ठीक है, अब इसका मतलब होता है भाई, minus 9, अब आप देखो को यह result और आपका यह result जोगा tally करेगा, यह दोनों match करेगा, ठीक है, अपने match जरूर पड़ा होगा, ठीक है, उसमें trigometry जरूर पड़ोगे, LHS और RHS स्वाप्लिमेंट करते हैं, ठीक है, तूसरी परकार से, if this and this, यह न, if both will match, it means, it is perfect, यह absolutely perfect result हमें दे रहा है, तो इस परकार से आपका bitwise compliment operator वर्क करता है, तो चलिए वह हम लोगे assignment question देखते हैं, ऐसा करतो मैं इसे rub कर लेता हूं, यह न, और कुछ question है, जिसका answer आप मुझे comment section में बता सकते हो, तो सबस पहला question है, which one of these is bitwise left shift operator, option A, option B, option C, या option D, question 2 है, what will be the output of 16 bitwise right shift 2, option A1, option B2, option C3, या option D4, तो आज के लिए बस इतन नहीं, मैं उमीद करता हूं, आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा, अगर आपका किसी भी टाइप कर डाउट हो, तो आप मुझे comment कर सकते हो, मैं मि मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए goodbye, जय हिन, जय भारत.